मैं मुकेश कुमार परिहार यूट एकेडमी के यूटूब चैनल पर आपका हार्दिग अभी नंदन करता हूँ आज है छे जनवरी 2020 और हमें पढ़ना है पांच जनवरी 2020 से सम्मधिर जितने भी कवरेंट एफेर्स या जनरल अवेडनेस के कुश्चन्स बनते हैं उसके बार के रेला का शुबारम किया है तो के रेला का शुबारम किस ने किया है के यानि एक ऐसा राज्य का नाम बताईए जिसका नाम के से शुरू हुआ बिलकुल आपने बहुत अच्छा गेस किया वो है केरल कौन सा राज्य है केरल के रेला का शुबारम किया है वो है केरल अब य किया है Real is state regulatory authority? इसका मतलब यहा रियल isто i यह जमीन है और जो आपकी प्रॉपर्टी है उसकी जो खरीदी विक्री होती उसको रियल इस्टेट मोलते हैं और रियल स्टेट में पारदरशिता लाने के लिए केरल सरकार ने Real State Regulatory Authority की इस्थापना करी है अब बात है यहाँ पर केरल की तो केरल की राजधानी तुरुवन्दपुरम पिन्राई विजियन और आरिप महुम्मद खान यह यह चीजे तो केरल का नाम आती है आखे बंद करके आपको पता होना चाहिए कि उसकी राजधानी उसके CM और राजजपान ठीक है अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले कुशन की तरफ कुशन नमबर दो बहुत ही इंपोर्टेंट कुशन है वेरी वेरी इंपोर्टेंट कुशन है हाल ही में 2020 का Global Child Prodigy Award कौन सा अवार्ड है Global Child Prodigy Award जो किसने जीता है अपने हाँ पे जहन में बहुत सार कुशन उठते हैं ये Global Child Prodigy Award क्या है किसे मिला है और किस शेत्र में दिया जाता है तो इस प्रकार से तो Child है यानि बच्चों को दिया जाता है Global शब्द है यानि इसका मतलब हुआ कि विश्व के किसी की बच्चों को दिया जा सकता है तो ये Global Child Award किसे दिया गया है तो ये Global Child Award दिया गया है सुचिता सतीश किसको दिया गया है सुचेता सतीश को दिया गया अब यहाँ पर बारे आते हैं सुचेता सतीश कोन है तो सुचिता सतीश के बारे में देखते हैं यह कौन है यह हैं सुचिता सतीश जो है वो दुबाई इंडियन हाई स्कूल में पढ़ती है तेरा साल की लड़की है और दुबाई इंडियन हाई स्कूल में इसको नाइटिंगल कहा जाता है नाइटिंगल का मतलब होता है प्रतियों गिता में 120 बहुता अलग बहुता है इसके कारण उसको ये ग्लोबल चाइड प्रोडगी अवार्ड अब ये शुक्रवार के दिन न्यू दिल्ली में चुक्षकारवार के दिन क्या दिया गया यह पूरुसकार दिया गया और यह पूरुसकार क्या है इस अवार्ड को क्या है किसके द्वारा सपोर्ट किया जाता है डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम इंटरनेशनल फाउंडेशन अब्दूल कलाम का जो अंतराष्टी फाउंडेशन है उसके द्वारा और हमारे ओसकर अवार्ड विनिंग कोन है म्यूजिक प्रोडूसर कोन है एर रहमान उनके द्वारा इस अवार्ड को क्या किया जाता है सपोर्ट किया जाता है इस दिन वहाँ पे न्यू देली में हमारे भारत के नोबल प्रीस प्राइज विनर कोन है केलास सत्यार थी वो भी शामिल थे चिप गेस्ट के रूप में और उस समय ये पुरुसकार दिया गया तो इस कुशन से ने मैं आपको ये छोटी-छोटी चीजों के जानकारी रखना है ओकए? चलते हम हमारे अगले कुशन की दरब कुशन नम्बर थण क्या है? हाली में भारत ने किस देश के साथ परमानों-прतिष्ठानों की सूची का आदान प्रदान किया है यानि आपके जितने भी परमानों के प्रतिष्ठान है यानि प्रमानो बम जो रखते हैं पन उसकी प्रतिष्ठान है प्रतिष्ठान मतलब जहां जहां जगह है उसकी सूची का आदान प्रदान किया तो आप खुद कर सकते हैं कि कौन सा ऐसा देश होगा वो देश है पाकिस्तान यानि पाकिस्तान के साथ भार इस पालिए में पाकिस्तान की क्या है पाकिस्तानी क्या है यह तद्धानी रुपिया और वहा के जो प्रधानमंत्री और प्रेशिडंड कोन है आृप अलवी कौन है आरीफ अलवी अब हम चलते हैं हमारे कुश्चन नमबर चार की तरफ हाली में किस राज्य के मुख्य मंत्री ने आरोगिश्री योजना का उद्गाटन किया है आरोगिश्री आरोगिश्री मतलब वही जो बीमार हो जाते हैं और आपको पता है प्रदान मंत्री जन आरोगिश्री योजना भी चलाई है तो इस प्रकार से कई राज्यों ने अपनी खुद की योजना भी चलाई है जैसे राजिस्तान सरकार में भामाशाई योजना है तो इस प्रकार की योजना भी चलाई है तो किस राज्य सरकार ने आरोगिश्री योजना का उद्गा अब आंद्र प्रदेश के बारे में बताईए आंद्र प्राजदानी है है अधराबाद प्रस्तावीत राजदानी अम्रावती है जो हम हरवार भार बोलते हैं वाइए जगनमोन रेड़ी वहां के मुख्य मंत्रि और इनोंने इस योजना का किया शुबारं किया बिस्व भुषण हरी चंदन वहां के राज्य पाल हैं चलिए हम बढ़ते हैं हमारे अगले कुश्चन कितब कुश्चन नमबर पांच कुश्चन नमबर पांच में पढ़ेंगे हाली में नेतरहिनों के लिए खेल प्रतियों किता का शुभारम कहा हुआ है कहा हुआ है देल्ली में हुआ है दिल्ली की राजदानी अर्विंद के रिजडिवाल अनिल बेजल वहां की क्या लेप्टिन गवर्नर और आयोजन करने वाले कौन है आई बी एसे का मतलब क्या होता है इंडियन ब्लाइंड स्पोर्ट्स एसोशेशन कोने इंडियन ब्लाइंड इस्पोर्ट्स एसोशेशन नाइंटीन अटीसिक्स में इसकी क्या हुई है इस्थापनाई अब हम बढ़ते हैं हमारे क्रिश्टियान नमबर चे की तरफ हाली में दुबई ग्लोब साकर के कौन सा अवार्ड है ग्लोब साकर अवार्ड में किसे बेस्ट मैंस प्लेयर ऑप दा येर का आवार दिया गया किसे दिया गया है तो ये दिया गया है क्रिस्टियानो रोनाल्डो कौन है क्रिस्टियानो रोनाल्डो एक फुटबालर है पिछले नो सालों में छे बार ये अवार्ड उन्होंने जीता है अब इस वीडियो में कमेंट में आपको लिखना है कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो क कौन है किस देश के लिए खेलते हैं और उनके बारे में जो भी जानकारी हो वह आप लिखिएगा कुशन नबर सेवन की तरफ चलते हैं कुश्य नमबर 7 क्या है हाली में CSC हाली में CSC e-governance सोडी गलत लिखा है e-governance services इंडिया ने fastex की बिख्री के लिए किस payment बेंक के साथ समझता किया है इ गवर्नेंस services इंडिया ने fastex की बिख्री के लिए किस payment के साथ समझता अपने देखा होगा शरकार ने पहले कहा था कि 10 गहुद दिसंबर से अनिवारे हो जाएगा फिर उसके बाद 1 गहीं से नई हुआ और 16 क्रलां दिसंबर से उनिवारे कर दीया गया इस प्रकार से से स्टेक एक तोल प्रजाइज वहां此नल पिलाजा यहाकर नधारे दायरे में अगर नहीं रहते हैं तो आपको वहाँ पर नेशनल हाईवे पर पैसा चुकाना पड़ता है तोल फिस में वहाँ पर खुल ले की दिक्कत आती है कई सारे चीजह दिए सरकार ने वहाँ पर आपको फास्टेक लगा दिया यह आपके ड्राइवर के पास वाले जो श जाएका आप फास्टेक का मतलब जिस प्रकार से आप मोबाईल में रिचार्ज करते हैं यह फिर अपने अटाटा इस помощь में रिचार्ज करते है उसक knary पेटियम पेमेंट बेम अब CSC का मतलब क्या होता है common services center यानि common services center जितने भी है भारत में उन सब में के लिए किस payment bank से साथ समझता किया है की विक्री के लिए तो पेटियम पेमेंट में अब हम चलते हैं हमारे अग कुशन नमबर आठ की तरब हाली में solar park को की स्थापना के लिए भारत ने किस देश को पिचोतर मिलियन अमेरिकी डालर का रिंड देने की गोशना करीन तो solar park यानि जो solar energy के लिए लगाते हैं तो किस क्यूब क्यूब को सिट पिचोतर मिलियन अमेरिकी डालर का रिंड देने की गोशना भी करिए और उसको रिंडिया अब क्यूबा के बारें पड़ते तो क्यूबा क्या है एक देश है और क्यूबा की जो कैपिटल है वह हवाना करेंसी उसकी है क्यूबान पेसो क्या है एक्सपोर्ट इंपोर्ट बेंक ऑफ इंडिया नाइंटीन एट्री टू में इसका इस्थापना होती और इसका हेटकॉर्टर मुंबई में और डेविड रेस्कुना कोने डेविड रेस्कुना वो क्या है इसके सी एओ है अब हम बढ़ते हैं हमार कुश्चन नमबर 9 quarantine and last Christian of the day question number 9 हे हाली में इस्टार क्में अपना एक शचेत्री शयक्षुनीक के मतलों एजूकेशनल बताइज रिजिनल एजूकेशनल सेंटर कहां इस्थापित किया तो नकिरल करनातक में हैं अपना शेत्री स्थारप्शनिक में के लिए अन्देस अब यहां पे दो चीज आगे करनातक के बारे में पढ़ना इसरा के बारे में करनतक के बारे में आखर-बंदर के बता एं-तनी के बैंगलर लूर Bonjour यगर वाल रर्ब उसी प्रकार से हम इसरों के बारे में इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाजेशन 1969 इसका फाउंड़े मतलब इसका इस्थापना वर्ष है और इसका हेटकोर्टर है बेंगलुरू और इसके प्रेसिडेंट जहां जो अध्यक्ष है वह है के सीवान देखिए आज आज आपने रिएल स्टेट रेगुलर्टरी अथरोटी ठीक है दूसरा कोश्चन है ग्लोबल चाइल्ड प्रोड़्जी अवार्ड का नाम होता है सूचेता सतीश क्या नाम है सूचेता सतीश 120 लेंग्वेज में इन्होंने सिंगिंग करी है तेरा साल की गुडिया है अगला कोश्चन ह परमाणों प्रतिष्ठानों के सूचिक आरदार प्रदान भारत पाकिस्तान तीसरा कोश्चन भी हो गया आरोगे श्रीयोजना का उद्गाटन कहां किया आंद्रप्रदेश में चोथा कोश्चन भी हो गया पांचवा है नेत्रहिनों के लिए खेल परतियों के ताक सर्वीज इंडिया में फास्टेक की बिकरी के लिए किस पेमेंट बेंक के साथ समझता किया है तो पेटियम पेमेंट बेंग और कुश्चन नमबर आठ है आपका पिचोतर मिलियन अमेरिकी डालर का रिन दिया है भारत ने तो किसको दिया है किस बैंग ने दिया है एक्जि इन नो कुश्चन को एक बार रिवाज कि हर दिन के कुश्चन आपको रिवाइस करना विदाउट रिवीजन आपका पड़ा हुआ 24 वर्स में बिलकुल नील हो जाएगा आपको पी पता भी नहीं चलेगा कि कुश्चन मेरी का आँखों के सामने से कभी गुजरा है तो इस प्रकार से और जो इंडियन ओर्गनाजेशन जो होते हैं वो उनको अलग लिखी है उसके बाद हमारे जो भारत की जो इंपोर्टन इंपोर्टन चीज है जैसे कि हमारे बाद एक 28 स्टेट्स हैं और 9 युनियन टेरिटरी से उनके बारे में भी आप लिखी अलग से एक आभरत करिएगा आपके आखों के सामने से पिचर वही से आना चाहिए कहां से आपकी कॉपी से यहां तो हर बार करनाटक का इस्थान चेंज होगा जगह चेंज होगी उसके फोन дост करेंगे अपके आप वहीं से याद करिए और यहां पर इंद चाल लगा जाए तो लाइक कर और English के वीडियो भी बनाएंगे तो आप बिल्कुल हमारे साथ जुड़े रहिए Youth Academy के साथ और बहुत बहुत धन्यवाद आपका Thanks so much